हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्जी। आप देखकर पहचान गए होंगे और बताइए आपके यहाँ इसको क्या बोला जाता है। हमारे यहाँ इसको भसीड़े की सब्ज़ी भी बोला जाता है, kamal kakdi भी बोला जाता है। और ये kamal की जड़ें होती हैं, इसी में kamal का फूल खिलता है। इसकी सब्ज़ी बहुत ही लाजवाब होती है। तो ये kamal kakdi कुछ इस तरीके की होती है। आप देख सकते हैं लंबाई में लंबी लंबी सी होती है। यहाँ पे देखिए नोड है, ये भी बंद है और यहाँ ये वाला हिस्सा भी बंद है। तो ये दोनों साइड में बंद जो हो, आपको वही वाली kamal kakdi खरीदनी है। देखिए इधर भी बंद है एकदम और यहाँ भी बंद है, जॉइंट है। तो आपको ऐसे ही मार्केट से ख़रीदनी है, इसमें मिट्टी नहीं होती है बिल्कुल भी। अगर आप खुली खरीदेंगे तो इसमें मिट्टी वगैरह होती है, गंदगी भर जाती है। तो हम क्या करेंगे, ये दोनों साइड के जो नोड हैं इसे काट देंगे, काट के इसको हटाए हटा देते हैं, इसकी सब्ज़ी नहीं बनती है। तो हमें अब इसको अच्छे से छील लेना है ऊपर का छिलका। आप देख सकते हैं एकदम वाइट निकल के आई है और एकदम देखिए दोनों साइड में साफ़ है, कोई भी मिट्टी वगैरह नहीं है। और इसके छिकल वगैरह हम ये फेंक देंगे। तो ऐसे ही kamal kakdi हमें जितनी बनानी हो वो सबका हम अच्छे से छिलका ऊपर का हटा देते हैं और इस तरीके से इसको बाद में काट लेंगे। इस तरीके से हमें छोटे-छोटे टुकड़े कर लेने हैं, गोल गोल गोलाई में काट लेना है। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है दोस्तों ये सब्ज़ी, तो आप बना के ज़रूर देखिएगा। देखिए एकदम साफ़ निकली है अंदर से, बिल्कुल मिट्टी वगैरह नहीं है। तो आपको ऐसी ही खरीदनी है जो दोनों तरफ से बंद हो, एक आध आ जाए तो कोई बात नहीं। तो ऐसे ही हमने यहाँ पे सारी काट ली हैं। इस तरीके से आप देख सकते हैं इसकी मोटाई हम दिखा देते हैं आपको, इतना मोटा काट लेना है। तो ये सारी हमने काट के रख दी। अब पानी हमने ऑलरेडी बॉईल कर दिया था, उस बॉईल पानी में हम यहाँ पे सारे ये डाल देंगे kamal kakdi और इसको इस तरीके से पड़ा रहने देंगे। जब हमें इसको बॉईल करना हो तो हम इसे निकाल के छान लेंगे। तो अभी ये पड़ा रहने देंगे, इससे क्या होगा, मिट्टी वगैरह सारी गंदगी वगैरह पानी में आ जाएगी और ये साफ़ हो जाएगी। तो ये ज़रूरी होता है करना। देखिए हमने ये छान लिया। अब थोड़ी देर बाद 10-15 मिनट बाद हमने इसको छान लिया। आप पानी देख सकते हैं कितना गंदा निकला है, बल्कि हमारी साफ़ थी उसके बाद भी गंदा निकला है। तो ये तालाबों में होती है तो ये ज़रूरी होता है इसको साफ़ करना। तो अब देखिए हम इसको बॉईल करते हैं। तो बॉईल करने के लिए कुकर में हम डाल देंगे इस तरीके से और थोड़ा सा पानी डाल देंगे। जिस तरीके से आलू बॉईल करते हैं उस तरह से डाल देंगे। देखिए एक इंच का हमने रखा है पानी और इसको कुकर बंद करके हम इसको अच्छे से बॉईल करेंगे। तो टाइम लगता है थोड़ा बॉईल होने में। तो तब तक हम ये क्या कर लेते हैं, आलू को फ्राई कर लेते हैं। तो कढ़ाई में हमने तेल डालकर ये आलू को फ्राई कर लेना है। तो ये गोल्डन कलर के हो जाएं और ऊपर इसकी लेयर आ जाती है रेड कलर की। देखिए इस तरीके की हमें इतना फ्राई कर लेना है आलू को। तो ये आलू डालकर बनती है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। बहुत ही कम लोगों ने खाई होगी, बहुत जगह आती भी है नहीं भी आती है। तो देखिए ये आलू फ्राई हो गए हमारे।
तो अब हम क्या करेंगे, इसी कढ़ाई में जीरा डाल देंगे, उसको तड़कने देंगे और यहाँ पे हमने एक प्याज डाल दिया है, उसको भी हमने काट के डाल दिया है। इसको भून लेते हैं अच्छी तरीके से। तो इसी तेल में हमने डाल दिया है। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा एक दो चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। और यहाँ पे हमने ये तीन प्याज लिए थे मीडियम साइज़ के, इनका पेस्ट बना लिया था, मिक्सी में पीस लिया था, इसको भी डाल दिया है। और ये आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देते हैं और ये दो चम्मच धनिया का पाउडर डाल देते हैं। इसको भी मिला लेंगे आपस में अच्छे तरीके से। अभी हमने पानी यूज़ नहीं किया है इसलिए मिलाना ज़रूरी है। तो हमें यहाँ पे आधा चम्मच मिर्च का पाउडर डाल दिया है। मिर्च का पाउडर कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। ये एक चम्मच नमक डाल दिया, नमक भी आप अपने अनुसार ले सकते हैं कम ज़्यादा। तो इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है। मसाले देख लिए, भून लिए हमने अच्छी तरीके से। मसाले भुन जाएं उसके बाद हमें डालना है ये टमाटर का पेस्ट। इसको भी हमने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे, तो तीन चार आप मीडियम साइज़ के टमाटर लेके आप डाल सकते हैं। मिक्सी में ब्लेंड कर लें और इस तरीके से भून लीजिए। तो देखिए अब हमारे ये बॉयल हो चुके हैं भसीड़े, यानी कि kamal kakdi. अब देखिए मसाला भी रेडी हो चुका है, तो वो इसी मसाले में हम ये डाल देंगे। और देखिए ये डालने के बाद जो आलू हमने फ्राई किए थे उसको भी हम इसमें डाल देंगे। तो देखिए आलू भी फ्राई हैं और kamal kakdi भी हमारी गली हुई है। अब हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इस तरीके से हम सारे मसाले मिला लेंगे आपस में। थोड़ा सा हम पानी ऐड कर देंगे। अगर आप सूखी सब्ज़ी बनाना चाहते हैं तो थोड़ा सा पानी ऐड कर लीजिए, बस उसको फिर चला लीजिए और आपका बन जाएगी। और आपको ज़्यादा पानी वाली चाहिए तो आप अपने अकॉर्डिंग पानी डाल सकते हैं थोड़ा थोड़ा करके। तो हम इतना पानी डालेंगे ना बहुत ज़्यादा पानी ना बहुत ज़्यादा सूखी। तो हमने थोड़ा सा देखिए पानी डाल दिया, इस तरीके से चला लिया है। अब हम इसको ढक देंगे थोड़ी देर के लिए और पकने देंगे ऐसे ही दस मिनट के लिए। तो देखिए दस मिनट के लिए हम इस तरीके से पकने देते हैं और उसके बाद हम खोल के थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे और इस तरीके से चला लेंगे। तो हमारी ये सब्ज़ी एकदम रेडी हो चुकी है और बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगती है खाने में। इसको हम सर्व कर लेते हैं। देखिए इसका कलर भी कितना बढ़िया आया है और बहुत ही अच्छी लगेगी आपको खाने में। अगर आपने कभी नहीं बनाई हो तो आप इस तरीके से बनाइए, ज़रूर खाइए। अपने एक्सपीरियंस हमें शेयर करिए, हमें कमेंट करके बताइए कि आपके यहाँ इस kamal kakdi को क्या बोला जाता है, किस नाम से पुकारा जाता है, किस नाम से जाना जाता है। देखिए एकदम मसालेदार नॉन वेज की तरह लग रही है और खाने में बिल्कुल नॉन वेज का टेस्ट आपको लगेगा। तो आप इसको बनाइए, खाइए, खिलाइए, सबको खिलाइए, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। जी हाँ दोस्तों, मेरा नाम है मेघा और आप देख रहे हैं Sumero Kitchen. और आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब पर क्लिक कर दीजिए और साइड में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे आपको हमारे सारे आने वाले रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। तो फ्रेंड्स चलते हैं, नेक्स्ट रेसिपी में मिलेंगे। तब तक के लिए take care, bye bye and thanks for watching my channel Sumero Kitchen.